बुकारो का खास चास पानी के लिए पानी पानी हो रहा है चास नगर निगम छित्र में पानी को लेकर हाहाकार मचा हुआ है हाई तोबा मचा हुआ है निगम के सभी वाडो में पानी के लिए चास नगर निगम वासी पानी पानी हो रहे हैं एक तो सरीर को जुलसा देने वाली तापमान, उपर से पानी और बिजली ने मिलकर हाहाकार मचा रखा है चास्ट नगर निगम छेतर में, चास्ट नगर निगम छेतर में लगबग 6500 परिवार जल कनेक्शन धारी है, और इन कनेक्शन धारियों को वाटर ट्रीटमेंट प्ला प्लांट में तीन मोटर लगे हुए है और उनके हिसाब से टांसफर्मर भी यहां लगे हुए है अभी लगबग एक सब्ता पहले वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के इन तीन मोटर में से दो मोटर जल गए, बीच में तो राहत थी लेकिन अचानक तापमान आग का गोला सा बन पड़ा है और साथ में बिजली का अलग से कट होना भी। का कहना है जली हुई दोनों मसीनों लगबग बन कर तयार है लेकिन पावर कट यानि बिजली की आँक मिचोली ने चास नगर निगम छित्र में पानी की समझसा को इस गंभिरता तक पहुचाने में एक बड़ा कारण बना हुआ है चास नगर निगम के एसी का साप साप कहना कि एक दो दिनों में पानी आपूर्ती पहले की भाती प्रारंब हो जाएगी लेकिन इतनी जबरदस्त गर्मी और ऐसे में निगम छित्र में पानी की सप्लाई बाधित होगा तो लोग तो बाहर निकलेंगे ही समाज से भी राजनेता तो प्रस्न पूछेंगे ही चास में पानी की आपूर्ती बाधित होने पर समाज से भी राजनेता निगम की काच परनाली पर खुब सवाल खड़ा कर रहे हैं और चास बासी को इस बेतासा गर्मी में जल्द से जल्द जीवन की सबसे जरूरी चीज में से एक पानी निगम बासीयों को मिल सके इस से लेकर सवाल खड़ा करने के साथ साथ प्रियास है तू प्रियास भी कर रहे हैं चास नगर निगम के एसी मुक्ति कीड़ों का कहना है कि निगम द्वारा टेंकर से वाडो में जलापूर्थी कराई जा रही है उनका कहना है कि जली हुई मसीने लगभग मरम्मत हो चुकी है लेकिन बिजली कट अब पानी सप्लाई में एक बड़ी परेशानी एक बड़ी वी है